गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम लोग क्लास वन एसएसटी बुक का हमारा chapter number 14 my country India reading करेंगे। हम लोग प्रीवियस क्लास में पेज नंबर 91 रीड किए थे, आज 92 our national flag reading करेंगे, ठीक है। आवर नेशनल फ्लैग, हमारा नेशनल फ्लैग क्या है? तिरंगा है। देखो, this is our national flag, we call it the Tiranga. ये हमारा नेशनल फ्लैग है। देखो, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? तिरंगा। क्यों? इसके थ्री कलर होते हैं, सफरन, वाइट एंड ग्रीन। और बीच का जो होता है वो अशोक चक्र बोला जाता है। देखो, it, it has three colours with the navy blue Ashoka Chakra in the middle. ये तिरंगा का तीन ठो कलर होते हैं, नेशनल फ्लैग के हमारे थ्री कलर होते हैं और बीच में जो होता है नेवी ब्लू कलर का, इसको अशोक चक्र बोला जाता है। The Ashoka Chakra stand for truth and dharma. देखो, ये अशोक चक्र, ये अशोक चक्र हमेशा हमको सतपथ की सूचना देता है, ठीक है, ट्रूथ एंड धर्म। इसके कितने स्टिक होते हैं? 24 स्टिक होते हैं। Then the saffron colour stand for courage and sacrifice. ये साफरन कलर है, देखो ये ऊपर का जो नेशनल फ्लैग में है ये साफरन कलर है। ये हम लोगों को क्या सिखाते हैं? ये करेज और सेक्रीफाइस, साहसी और कुछ भी बलिदान करने की, ठीक है। तो saffron colour stand for courage and sacrifice. The white colour stand for truth and peace, सत्यता और शांति, ये वाइट कलर में, ठीक है। The white colour stand for truth and peace. Then the green colour stand for prosperity, the green colour stand for prosperity, ठीक है। ये हमारा साफरन, वाइट और green. Then we are proud of our country and our national flag. We should respect our country and our national flag. हमें अपने नेशनल फ्लैग पे और हमारे देश पे प्राउड फील होना चाहिए और हमें हमेशा हमारे, हमारे कंट्री और नेशनल फ्लैग की रेस्पेक्ट करनी चाहिए। हम लोग 26 जनवरी में और 15 अगस्त में यही फ्लैग स्कूल में यही सेलिब्रेट करते हैं, ये, ये फ्लैग लगा के, और हमारा नेशनल, नेशनल एंथम भी गाते हैं, है कि नहीं। आज आप लोगों को वर्ड प्रैक्टिस दूंगी, होमवर्क अपने अपने कॉपी में लिखना फाइव टाइम टाइम सुंदर हैंड राइटिंग में, और ये चैप-, ये पेज अच्छे से पढ़ना, ठीक है। Thank you.